Bismillahirrahmanirrahim. Hope you are fine and safe at home. Uh, today is my lecture number 18 and topic is book exercise 7A question number 5 to 8. हम लोगों ने अपने प्रीवियस लेक्चर्स में स्टूडेंट्स डिफरेंट एंगल्स के बारे में मैंने आप लोगों को बताया कि what is the right angle, what is the acute angle, obtuse angle, straight angle, complete angle. तो अब हम लोगों ने जो है उसकी नेक्स्ट हम लोगों ने फर्दर बुक एक्सरसाइज भी सॉल्व की थी। आज जो है हम लोग बुक पेज नंबर 127 पे क्वेश्चन नंबर 5 टू 8 पे हम लोग डिफरेंट एंगल्स को ड्रॉ करना सीखेंगे कि हम लोग इन एंगल्स को ड्रॉ कैसे करते हैं। तो कॉन्स्ट्रक्ट क्वेश्चन नंबर फाइव है कॉन्स्ट्रक्ट द फॉलोइंग एंगल्स। अब यहाँ पे हमारे पास स्टूडेंट्स आप लोगों ने जो है वो अपना प्रीवियस Lecture में भी मैंने आप लोगों को ये डी दिखाई थी। मैंने आपसे कहा था कि ये हम लोगों ने जो भी एंगल्स ड्रॉ करने हैं with the help of protractor करने हैं। आप लोग क्योंकि बेसिकली इसको डी के नाम से जानते हैं क्योंकि इसकी शेप डी की है, लेकिन इसका नेम जो है वो प्रोट्रैक्टर है। प्रोट्रैक्टर की हेल्प से हम लोग जो है वो ड्रॉ करेंगे। हमारे पास है क्वेश्चन नंबर फाइव का एंगल दिया हुआ है उन्होंने एंगल ए बी सी। अब यहाँ पे उन्होंने कह दिया है कि एंगल ड्रॉ करें ए बी सी। अब यहाँ पे वो कह रहे हैं कि ये जो एंगल हम लोगों ने ड्रॉ करना है वो करना है हम लोगों ने राइट एंगल। तो अगर आप लोगों को इन एंगल्स की, आप लोगों को इनकी डेफिनेशंस याद होंगी कि राइट एंगल कौन सा होता है, एक्यूट एंगल कौन सा है, ऑब्ट्यूस एंगल कौन सा है और रिफ्लेक्स एंगल कौन सा है, स्ट्रेट एंगल कौन सा है, तो आप लोगों जब एंगल्स ड्रॉ करेंगे तो आप लोगों को ड्रॉ करने में प्रॉब्लम नहीं होगी। तो राइट एंगल स्टूडेंट्स हम लोगों का वो एंगल होता है which is equal to ninety. Right angle कौन सा होता है जो कि हमारे पास 90 के इक्वल हो। तो सबसे पहले मैं एंगल ड्रॉ करने से पहले इसकी बेस लाइन ड्रॉ करूंगी। जब मैंने इसकी बेस लाइन ड्रॉ की है, बेस लाइन ड्रॉ करके अब मैं चाहे तो अपना इस साइड से, अपना लेफ्ट साइड से हम लोग एंगल ड्रॉ कर लें या राइट साइड से एंगल ड्रॉ कर लें। हमारे पास एंगल ड्रॉ करने के लिए स्पेसिफिक नहीं है, हम लोग जिस साइड से मर्जी करें। तो यहाँ पे जो मैंने बेस लाइन ड्रॉ की है उसके ऊपर मैं इसका बेस लाइन को ये प्रोटेक्टर की बेस लाइन के इक्वल करूँगी कि इसके बिल्कुल इक्वल हो। तो इसका मिड पॉइंट हमारे पास, मेरे पास जो है वो ये बन रहा है। तो आपके पास जो आपकी डी होगा उसका भी यहाँ पे जो सर्कल बना होगा आप लोगों ने उसको बिल्कुल बेस लाइन पर रख के आप लोगों ने इसको सेट करके एंगल ड्रॉ करना है। तो यहाँ पे हमारे पास ये जो है, यहाँ पे हमारे पास जो है वो ज़ीरो से स्टार्ट हो रहा है क्योंकि हमारे पास ज़ीरो जो है, जो वो हमारी जो बेस लाइन है वो ज़ीरो के इस तरफ आ रही है। तो हम लोग जो है वो अपने एंगल इस साइड से स्टार्ट करते हुए ये हमारे पास 90 का एंगल आ जाएगा। तो अब हम लोग इस एंगल को जब ड्रॉ करेंगे यहाँ पे हमारे पास 90 का एंगल आ जाएगा। तो इसको हम लोग इस तरीके से स्ट्रेट लाइन से हम लोग इसको ज्वाइन कर देंगे तो ये हमारे पास ड्रॉ हो जाएगा राइट एंगल। तो अब हम लोगों ने जो है वो इसको इनके नेम्स देने, उन्होंने कहा एंगल ए बी सी। तो हम लोग यहाँ पे इनको एंगल ए बी सी के नाम देंगे। तो हमारे पास जो है वो ए हम लोग ये लिखेंगे, बी हमारे पास ये आ जाएगा और सी हमारे पास ये आ जाएगा। आप लोगों ने अपनी मर्ज़ी से जिसको मर्ज़ी ए बी सी इस तरीके से नहीं करना स्टूडेंट। हम लोगों ने यहाँ पे जो हमारे पास बी मिड में आ रहा है, जो लेटर हमारे पास मिड में आएगा उसी उसी को हम लोगों ने मिड में यहाँ पे लिखना है। चाहे तो वो हम लोग ए बी सी इस तरीके से लिख लें या ए बी सी हम लोग इसको ए का नाम दे दें, ये बी है ये सी है, आप लोग जिस तरीके से मर्ज़ी इसको जो है वो नाम दे दें, लेकिन बी हमारा जो है वो मिड में ही आएगा। तो ये हमारे पास हो गया 90 डिग्री का। तो अब हमारे पास नेक्स्ट है, उन्होंने बी दिया हुआ है angle S T U, angle S T U, angle S T U के आगे उन्होंने लिखा हुआ है acute angle, angle S T U. B हमारे पास पार्ट है, एंगल एस टी यू है हमारे पास एक्यूट एंगल, एक्यूट एंगल हमारे पास आ गया है ये वाला। तो हम लोग इसको ड्रॉ करेंगे, इसको भी सेम हम लोग उसी तरह से ड्रॉ करेंगे, लेकिन हमें पता होना चाहिए कि हमारे पास एक्यूट एंगल हमारा कौन सा एंगल होता है। Angle an angle which is less than 90 is called the acute angle. वो एंगल जो हमारे पास 90 से लेस देन हो वो हमारे पास एक्यूट एंगल होता है। तो हम लोग कोई सा भी एंगल ड्रॉ कर सकते हैं, इसमें हम लोग 10 का भी, 5 का भी, 8 का भी, 9, 10, मतलब 0 से लेकर हम लोग जो है वो अपना कोई सा भी एंगल जो है हम लोग 90 से लेस देन जो है वो ड्रॉ कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो है वो मैं एंगल अगर 30 का ड्रॉ करती हूँ वो भी हमारे पास एक्यूट एंगल होगा, अगर एंगल 50 का ड्रॉ करती हूँ तो वो भी हमारे पास एक्यूट एंगल होगा, but it should be less than 90, ये हमारे पास 90 से लेस देन होना चाहिए। तो अब मैं यहाँ पे इसकी बेस लाइन को स्टार्ट करूँगी, मैं ज़ीरो से स्टार्ट करूँगी। अगर मैं इसको 40 का ड्रॉ कर रही हूँ इस एंगल को, तो यहाँ पे हमारे पास अब ये जो डॉट लगाया है इस डॉट से मैं इसको इस डॉट तक इसको क्या करूँगी, आप लोग अपने इस आर्म को जो है वो बड़ा भी कर सकते हैं। हम लोग इसको लाइन को ड्रॉ करेंगे तो ये हमारे पास एंगल बन गया 40 का। तो हम लोग अब इस एंगल को नाम देंगे, हमारे पास कौन से लेटर्स उन्होंने दिए हुए हैं, एंगल एस टी यू। तो एस को यहाँ से स्टार्ट कर लूँ या मैं यहाँ से स्टार्ट कर लूँ, जहाँ से मर्जी कर लूँ, एस टी यू, लेकिन टी हमारे पास मिड में आ रहा है तो यहाँ पे भी हमारे पास मिड में आना चाहिए। तो ये पास हमारे पास ड्रॉ हो गया एंगल 40 का। ये एक्यूट एंगल है, an angle which is less than 90 is called acute angle. उसके बाद नेक्स्ट है हमारे पास सी एंगल, वो है रिफ्लेक्स एंगल, और उसके बाद है हमारे पास डी एंगल, वो है हमारे पास ऑब्ट्यूज एंगल। तो सी जो है वो हमारे पास जो है वो रिफ्लेक्स एंगल है। रिफ्लेक्स एंगल ड्रॉ करना मैं आप लोगों को सिखाऊंगी कि रिफ्लेक्स एंगल हम लोग किस तरीके से ड्रॉ करते हैं। तो यहाँ पे है हमारे पास एंगल ई एफ जी, तो ये हमारे पास है रिफ्लेक्स एंगल। तो रिफ्लेक्स एंगल क्योंकि स्टूडेंट्स आप लोगों ने पढ़ा है an angle which is greater than 180, जो कि हमारे पास ग्रेटर देन क्या हो 180 हो, 80 से वो ग्रेटर देन हो तो वो हमारे पास क्या होता है, रिफ्लेक्स एंगल होता है। तो अब हमारे पास यहाँ पे डी में जो दिए हुए हैं वो 180 तक दिए हुए हैं, तो हम लोग खुद क्या करेंगे, अब 180 है, अगर मैंने ड्रॉ करना है 190 का तो मैं इसमें कितने और 180 में मैंने कितने और ऐड किए, वो बन गया हमारे पास, क्या बन गया हमारे पास वन नाइन्टी बना 10 किए हैं। अगर यहाँ पे मैं 30 का कर रही हूँ तो मैं 180 में 30 और ऐड कर दूँगी तो वो हमारे पास एंगल आ जाएगा, हमारे पास वो एंगल कौन सा आ जाएगा 110 का। तो इट्स मीन कि अगर यहाँ पे मैंने बेस लाइन ड्रॉ की, बेस लाइन मैंने ड्रॉ कर दी, बेस लाइन ड्रॉ करके जो है अगर मैं इसको यहाँ पे रख के स्टार्ट करती हूँ, इस साइड से हम लोग करते हैं, तो यहाँ पे मेरे पास ये वाला एंगल जो है अगर मैं इसको यहाँ पे थर्टी पे रख के करूँ तो ये हमारे पास जो है वो बन रहा है वन, वन टेन का एंगल जो है वो हमारे पास बन, सॉरी ये हमारे पास बन जाएगा एटी से ग्रेटर देन आ गया तो ये हमारे पास टू टेन का एंगल बन जाएगा। तो हम लोग इसको चाहे तो इस साइड पर रख के कर लें और हम लोग इसको जो है मैं इस साइड पर रख के ड्रॉ करूँगी थर्टी पे, तो ये हमारे पास आ जाएगा रिफ्लेक्स एंगल। अब मैं इसको ड्रॉ करूँगी तो ये हमारे पास बन जाएगा रिफ्लेक्स एंगल। तो इसको हम लोग करेंगे इस साइड से ये आ जाएगा, ये हमारे पास आ जाएगा रिफ्लेक्स एंगल। इसको हम लोगों ने ड्रॉ किया तो ये हमारे पास आ जाएगा रिफ्लेक्स एंगल। चाहे तो आप लोग इस साइड से कर लें, चाहे तो हम लोग जो है वो अपनी बेस लाइन ड्रॉ करके हम लोग इसको यहाँ पे अपना मिड पॉइंट बनाएं। मिड पॉइंट बना के जो है वो हमारे पास ये हमारे पास आ जाएगा। यहाँ पे अगर मैं थर्टी का कर रही हूँ तो ये हमारे पास यहाँ पे आ जाएगा रिफ्लेक्स एंगल। तो ये हमारे पास हम लोग इसको ड्रॉ कर देंगे तो ये हमारे पास रिफ्लेक्स एंगल ड्रॉ हो गया है। ये हमारे पास ड्रॉ हो गया है टू टेन का एंगल हमारे पास रिफ्लेक्स एंगल ड्रॉ हो गया। इसको ड्रॉ करने के दो मेथड से वो मैंने बता दिया आप लोगों को। एक हम लोग इस तरीके से कि हम लोग थर्टी को इस तरीके से रख के हम लोग कर लेंगे या इस तरीके से कर लें, हमारे पास दोनों रिफ्लेक्स एंगल ड्रॉ हो गए हैं। तो अब हम लोग इनको देंगे ई, एफ और जी, ये हमारे पास हो गया है रिफ्लेक्स एंगल। इसी तरह स्टूडेंट्स आप लोगों ने डी एंगल जो है वो खुद ड्रॉ करना है, P Q R obtuse angle, an angle which is greater than ninety, जो कि हमारे पास नाइन्टी से ग्रेटर हो बट लेस देन वन एटी, और वो वन एटी से लेस देन हो तो वो हमारे पास क्या होता है, ऑब्ट्यूस एंगल होता है। नेक्स्ट है हमारे पास question number six, draw these angle using a protractor. तो हम लोगों ने एंगल्स ड्रॉ करने हैं। अब यहाँ पे स्टूडेंट्स उन्होंने क्वेश्चन नंबर सेवन में हम क्वेश्चन नंबर सिक्स में उन्होंने हम लोगों को खुद ही एंगल्स बता दिए हैं। तो सबसे पहले अगर मैं इसका जो है वो ए पार्ट या डी पार्ट बी सी कोई सा भी लेती हूँ, यहाँ पे मैं इसका डी पार्ट सॉल्व करती हूँ, वो है हमारे पास सिक्सटी डिग्री का। तो हम लोग क्या करेंगे, इसको ड्रॉ करेंगे with the help of protractor. तो यहाँ पे मैं अपनी बेस लाइन ड्रॉ करूँगी। बेस लाइन मैंने ड्रॉ की तो मैंने एंगल जो है वो सिक्सटी का ड्रॉ करना है, चाहे वो अब मैं लेफ्ट साइड से स्टार्ट करूं चाहे वो मैं राइट साइड से स्टार्ट करूं, लेकिन मैंने ड्रॉ सिक्सटी का ही करना है। अगर मैं इस साइड से करती हूँ तो ये मेरे पास बेस लाइन का मिड पॉइंट आ गया यहाँ तक। तो अब ये हमारे पास ज़ीरो इस साइड से स्टार्ट होंगे, ज़ीरो स्टार्ट होते हुए ये हमारे पास आ गया सिक्सटी का। तो ये हमारे पास सिक्सटी का आ गया। तो अगर हम लोग इसको यहाँ पे ड्रॉ करेंगे, इस साइड से ड्रॉ किया मैंने, ये मेरे पॉइंट जो है ये इस पॉइंट से इस पॉइंट को ये टच करे, ये यहाँ पे हो गया, ये हमारे पास ड्रॉ हो गया एंगल सिक्सटी का, ये हमारे पास सिक्सटी का एंगल ड्रॉ हो गया।
अब इस एंगल को आप लोग खुद से भी कोई नेम दे सकते हैं, इसको S T U X Y Z, आप लोग खुद से इस एंगल को कह सकते हैं एंगल एक्स वाई जी। तो अब हम लोग अगर इसको एक्स वाई जी कह रहे हैं तो वाई हमारा जो है वो मिड पॉइंट है, एक्स हम लोग इसको कह देंगे और जी हमारे पास ये हो जाएगा। तो ये हमारे पास एंगल एक्स वाई जी जो है वो ड्रॉ हुआ है, वो 60 डिग्री का ड्रॉ हुआ है। क्लियर स्टूडेंट्स? उसके बाद नेक्स्ट है हमारे पास, इसी तरह आप लोगों ने ई पार्ट भी सॉल्व करना है, मैं एफ पार्ट सॉल्व कर रही हूँ। उसमें हमारे पास एंगल्स उन्होंने दिए हुए हैं 145 डिग्री। उन्होंने हमारे पास एंगल्स क्या दिए हुए हैं, 145 डिग्री। एफ है हमारे पास 145 डिग्री का। अब हम लोगों ने एंगल ड्रॉ करना है 145 डिग्री। तो हम लोगों ने सबसे पहले अपनी बेस लाइन ड्रॉ करनी है। बेस लाइन ड्रॉ की। अब मैं इस साइड से स्टार्ट करूँगी, एंगल हमारे पास आ जाएगा 145 का। तो 145 का अगर मैं इस साइड से 0 से स्टार्ट होते होते ये हमारे पास 140, 140 और 150 के मिड में आपको थोड़ी सी बड़ी लाइन नज़र आएगी, वो हमारे पास होगी 5 की लाइन। तो हम लोग खुद भी काउंटिंग कर सकते हैं इनके ऊपर, स्केल्स के ऊपर। तो वो हमारे पास जो है वो 9 तक काउंट जो है वो नीचे उन्होंने उसकी डिवीजन की होती है। तो ये हमारे पास एंगल ड्रॉ हो गया 145 का। तो ये हमारे पास है 145 डिग्री। तो इसको कोई सा भी नाम दे देंगे, इसको मैं कह दूंगी ई एफ जी। तो हमारे पास हम लोगों ने एंगल ड्रॉ किया E F G is equal to 145 degree. तो ई एफ जी जो है वो मैंने ड्रॉ किया है 145 डिग्री का। तो इसी तरह आप लोगों ने एंगल 40 भी ड्रॉ करना है, 90 भी ड्रॉ करना है, 115 भी आप लोगों ने ऐसे ही ड्रॉ करना है। चाहे तो उसको इस साइड पे रखें आप लोग, 0 इस साइड से स्टार्ट करते हुए हमारे पास ये 110, 110 और 20 के दरमियान में ये हमारे पास 115 आ जाएगा। तो ये वाला एंगल जो है वो हमारे पास 115 का ड्रॉ हो जाएगा। तो इसके बाद नेक्स्ट है जो हमारे पास क्वेश्चन नंबर 7 है, calculate these reflex angle using a protractor. तो हम लोगों ने अपना फाइंड आउट करना है। तो यहाँ पे हमारे पास क्वेश्चन नंबर 7 का ए पार्ट दिया हुआ है, उन्होंने बुक पे एंगल्स हम लोगों को ड्रॉ कर दिए हैं। तो स्टूडेंट्स आप लोगों ने अपनी बुक के ऊपर डी रख के आप लोगों ने डी के ऊपर इसका मिड पॉइंट रखना है। मिड पॉइंट इसका रख के आप लोगों ने पहले चेक करना है कि ये वाला एंगल जो है वो हमारे पास कितने डिग्री का बन रहा है, ये वाला एंगल हमारे पास कितने डिग्री का बन रहा है। तो हम लोग इसको यहाँ पे इसका अपना मिड पॉइंट बनाएंगे। अब हम लोग रख के देखेंगे कि ये वाला एंगल हमारे पास कितने डिग्री का बन रहा है। ये वाला हमारे पास 130 डिग्री का एंगल बन रहा है। लेकिन आपको पता है कि angle and angle which is greater than 180 but less than 360 is called a reflex angle. तो हमारे पास एंगल जो होते हैं जो 180 से ग्रेटर देन हो और 360 से लेस देन हो वो हमारे पास होते हैं, कौन से एंगल्स होते हैं वो हमारे पास रिफ्लेक्स एंगल्स होते हैं। तो अब ये 130 का ड्रॉ हुआ है, तो हम लोगों ने चेक करना है कि ये एंगल कितने डिग्री का ड्रॉ हुआ है। तो टोटल एंगल जो है वो हमारे पास 360 के होते हैं। 360 is a complete angle. तो 360 में से हम लोग जो है वो 130 को क्या करेंगे, माइनस कर देंगे। 360 में से 130 हम लोगों ने माइनस कर दिए, तो ये वाला एंगल जो है वो हमारे पास आ गया टू थर्टी का। तो ये वाला हमारे पास बेसिकली ये वाला एंगल जो है वो टू टू थर्टी का ड्रॉ हुआ है, क्योंकि ये रिफ्लेक्स एंगल का उन्होंने इसको नाम दिया है। स्टूडेंट्स आप लोगों ने ये बात याद रखनी है कि हमेशा एक एंगल में दो एंगल्स ड्रॉ हुए होते हैं, ठीक हो गया। और एक एंगल जो है वो हमारे पास ग्रेटर देन 180 होता है और एक एंगल जो है उसी में हमारे पास लेस देन 180 होता है। तो इसी तरह हमारे पास जो है वो बी पार्ट भी आप लोगों ने सॉल्व करना है। बी पार्ट का आप लोगों ने चेक कर लेना है कि हमारे पास वो कितने डिग्री का दिया हुआ है और हम लोगों ने अपना सी पार्ट भी सॉल्व करना है। अब इसी तरह अगर मैं आप लोगों को ये दिखाऊं, बुक उल्टी करके दिखाऊं, तो आप लोगों को नज़र आ रहा होगा कि ये वाला एंगल जो है वो हमारे पास ऑपोजिट बन गया है, मतलब वो हमारे पास रिफ्लेक्स एंगल बन गया है, 180 से ग्रेटर देन बन रहा है, क्योंकि ये रिफ्लेक्ट कर रहा है नीचे को। रिफ्लेक्ट का मतलब होता है ऑपोजिट साइड पर जाना। इसी तरह यहाँ पे हमारे पास है इसका सी पार्ट। सी पार्ट जो है वो हम लोग सॉल्व करेंगे। आप लोग जो है वो इसको अपनी बुक जो है वो उन्होंने दिया हुआ है एंगल, आप लोग उसको प्रोटेक्टर की हेल्प से चेक करेंगे, उसको ड्रॉ करेंगे कि वो कितने एंगल्स का दिया हुआ है। तो इसी तरह यहाँ पे स्टूडेंट्स अब हमारे पास उन्होंने दिया हुआ है सी पार्ट। सी पार्ट में उन्होंने एंगल ड्रॉ करके दिए हैं। अब मैं इस एंगल को चेक करूंगी कि ये वाला एंगल जो है वो मेरे पास कितने डिग्री का बन रहा है। तो इसको मैंने चेक किया तो ये वाला एंगल मेरे पास आ रहा है 90 डिग्री का। ये वाला एंगल मेरे पास आ रहा है 90 डिग्री का। अगर मैं इसको 360 में से माइनस कर दूँ 90 को, 360 में से मैंने 90 को माइनस कर दिया तो ये वाला एंगल जो है वो हमारा आ रहा है 270 डिग्री। तो बेसिकली ये वाला रिफ्लेक्स एंगल जो है वो बन रहा है 270 डिग्री एंगल बन रहा है ये वाला हमारे पास रिफ्लेक्स एंगल। उसके बाद नेक्स्ट जो है वो हमारे पास है डी पार्ट। डी पार्ट का हम लोग angle with the help of protractor check करेंगे कि कितने डिग्री का उन्होंने ड्रॉ किया हुआ है। हाँ जी, तो स्टूडेंट्स यहाँ पे ये वाला हमारे पास डी एंगल है, इसको चेक करेंगे कि कितने डिग्री का ड्रॉ हुआ है। तो इसको मैं अपनी बेस लाइन पे यहाँ पे इसका मिड पॉइंट के साथ इसको रख के चेक करूँगी। तो ये वाला हमारे पास एंगल जो है, क्योंकि ये जीरो इस साइड से स्टार्ट हो रहा है, तो ये वाला जो है वो हमारे पास एंगल जो है वो ड्रॉ हुआ है 60 डिग्री का। तो ये वाला हमारे पास एंगल ड्रॉ हुआ है 60 डिग्री का। इसको मैंने रख के देखा है, यहाँ से इस तरफ से हम लोगों ने इसको ड्रॉ किया है, तो ये हमारे पास बन रहा है 60 डिग्री। तो 60 डिग्री को हम लोग 360 में से 360 में से 60 को माइनस कर देंगे तो आंसर हमारे पास आ जाएगा 300। तो बेसिकली जो है ये रिफ्लेक्स एंगल है वो थ्री, 300 डिग्री। तो ये वाला रिफ्लेक्स एंगल जो है वो हमारे पास ड्रॉ हुआ है 300 डिग्री। ये देखिए अगर हम लोग इसको, इसको अपोजिट करके देखें तो ये वाला हमारे पास बन रहा है 300 डिग्री का, ये वाला हमारे पास एंगल जो है वो ड्रॉ हो रहा है। तो हमारे पास ये वाला एंगल जो है वो इसी तरह आप लोगों ने बी पार्ट जो है वो खुद इसको सॉल्व करना है कि वो वाला एंगल जो है वो आप लोगों का कितने डिग्री का बन रहा है। फिर आप लोगों ने उसमें से उसको 360 में से माइनस कर देना है तो वो वाला आपका एंगल जो है वो रिफ्लेक्स एंगल आ जाएगा। इसी तरह यहाँ पे नेक्स्ट है हमारे पास क्वेश्चन नंबर 8। क्वेश्चन नंबर 8 में वो क्या कह रहे हैं, draw these reflex angle with the help of a protractor. तो यहाँ पे वो कह रहे हैं इसका ए पार्ट है रिफ्लेक्स एंगल उन्होंने दिया हुआ है, reflex angle is equal to P Q R is equal to 320 degree, is equal to क्या आ रहा है, 320 डिग्री। ये वाला हमारे पास रिफ्लेक्स एंगल आ रहा है P Q R is equal to 320 degree. इसको हम लोगों ने ड्रॉ करना है, लेकिन आप लोगों को पता है कि स्केल के ऊपर जो है वो हमारे पास 0 से 180 तक के ही सिर्फ एंगल्स दिए हुए हैं। तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग ये चेक करने के लिए कि ये वाला हमारे पास एंगल जो है वो कितने डिग्री का है, हम लोग इसको क्या करेंगे, 360 में से 320 को माइनस कर देंगे, तो ये हमारा, हमारा एंगल कितने का ड्रॉ हो रहा है, 40 डिग्री का हमारे पास ये एंगल ड्रॉ हो रहा है। तो ये वाला एंगल हमारे पास 40 डिग्री का ड्रॉ हो रहा है। तो हम लोग इसको जो है वो पहले अपनी बेस लाइन ड्रॉ करेंगे। बेस लाइन मैंने ड्रॉ की, इसकी बेस लाइन ड्रॉ करके अब यहाँ पे मैं क्या करूँगी, इसको ये हमारे पास आ रहा है 40 डिग्री का, तो इसको मैं यहाँ पे 40 डिग्री का ड्रॉ कर लूँगी। तो इसको जब मैंने इसको 40 डिग्री का ड्रॉ किया है अपने इस एंगल को, तो ये वाला एंगल 40 डिग्री का ड्रॉ होगा। इसको मैं यहाँ पे इसके इस पॉइंट को इस पॉइंट के साथ क्या करूँगी, मिला दूंगी। इसके साथ मिलाया तो ये हमारे पास आ रहा है 40 डिग्री का। तो क्योंकि हमारे पास यहाँ पे जो है वो क्यू मिड पॉइंट बन रहा है, तो इसको मैं दे दूंगी पी, इसको मैं कह दूंगी क्यू, इसको मैं कह दूंगी आर, या फिर मैं इसको कह दूंगी पी और इसको कह दूंगी आर, जिसको मर्जी आप लोग जो मर्जी नाम दे दें, लेकिन हमारे पास मिड पॉइंट जो मिड लेटर है वो यहाँ पे भी हमारे पास, अ, एंगल के मिड का ही हो। तो अब हम लोग यहाँ पे इसको क्या करेंगे, हम लोग इसको डिनोट करेंगे। ये हमारे पास एंगल ड्रॉ हो रहा है, कितने का ड्रॉ हुआ है ये वाला एंगल हमारे पास 320 डिग्री, 320 डिग्री। तो ये वाला एंगल जो है वो हमारे पास ड्रॉ हुआ है 320 डिग्री का। तो इस एंगल को मैंने नाम भी दे दिए हैं P Q R, P Q R या पी क्यू आर, जिस तरीके से मर्जी आप लोग इस एंगल्स को नाम दे सकते हैं, लेकिन हमारा मिड पॉइंट जो है वो हमारे पास मिड पॉइंट में ही हो। तो हमारे पास स्टूडेंट्स आप लोगों ने ये भी बात याद रखनी है कि जब हम लोगों ने अपने एंगल्स ड्रॉ करने हैं तो your pencil should be sharp, it should be completely sharp. एक तो आप लोगों की पेंसिल कम्प्लीटली शार्प्ड हो, और उसके अलावा आप लोगों ने बार बार जो एक दफ़ा में जब आप लोगों ने अपना पॉइंट बना लिया है तो यहाँ पे आप लोगों ने लेड पेंसिल की हेल्प से, अपने टिप की हेल्प से आप लोगों ने क्या करना है, यूँ करके हल्का सा आप लोगों ने इसके वो बनाना है, अ, बेस बना देनी है, और यहाँ पे 40 से आप लोगों ने हल्की सी यूँ पेंसिल से करके कर देनी है। फिर उन पॉइंट्स को जब आप लोग मिलाएंगे तो आपका खुद ही वो वाला पॉइंट जो आप लोगों ने पेंसिल से यहाँ पे थोड़ा सा उसको किया होगा तो वो खुद ही उसको इंटरसेक्ट कर जाएगा, वो उसको खुद ही जो है उस लाइन को ड्रॉ कर देगा। आप लोग जो है वो अपनी लाइन जो है वो थोड़ी बड़ी भी ड्रॉ कर सकते हैं, लेकिन बहुत बड़ी भी ना हो, आप लोगों ने उसको जो है वो सही एंगल जो है वो आप लोगों का एंगल लगे। फिर उसके बाद हम लोगों ने उसके एरोज के साइन बना के हम लोगों ने उन एंगल्स को जो भी उन्होंने दिया होगा, अगर उन्होंने आप, आप लोगों को नाम दिए हुए होंगे तो हम लोग खुद उनको नाम दे देंगे, तो अगर नहीं दिए होंगे तो हम लोग अपनी मर्जी से letters with the help of letters जो है वो हम लोग उनको नाम दे देंगे। लेकिन आप लोगों ने ये भी बात याद रखनी है कि जब आप लोगों ने इनको खुद से नाम देने हैं तो जो नाम आप लोगों ने लिखने हैं वो लेटर्स आप लोगों के कैपिटल होने चाहिए। It should be the capital in form of capital letter.
तो ये हमारे पास कैपिटल लेटर में होना चाहिए। उसके बाद नेक्स्ट है हमारे पास इसी तरह बी है। बी हमारे पास रिफ्लेक्स एंगल है डब्ल्यू एक्स वाई। तो आप लोगों ने इसी तरह क्या करना है, 360 में से हम लोगों ने 390 को माइनस कर देना है। 360 में से 290 माइनस कर दिया तो हमारे पास जो एंगल आएगा वो आप लोगों ने ड्रॉ कर लेना है। और उसके बाद नेक्स्ट जो है वो हमारे पास रिफ्लेक्स एंगल जो है वो सी डी थ्री थर्टी फाइव का दिया हुआ है। रिफ्लेक्स एंगल जो है वो हमारे पास उन्होंने दिया हुआ है डी वाला ए बी सी। तो दो जो है वो आप लोगों ने खुद ड्रॉ करने हैं। बी वाला, डी वाला मैं ड्रॉ करने लगी हूँ एंगल, वो एंगल उन्होंने दिया हुआ है रिफ्लेक्स, रिफ्लेक्स एंगल उन्होंने दिया हुआ है हमारे पास। Reflex angle is equal to क्या, कौन सा एंगल है हमारे पास, reflex angle A B C is equal to 200 degree. तो हम लोग क्या करेंगे, 360 में से 200 को माइनस कर देंगे तो आंसर हमारे पास आ जाएगा 160। तो हम लोगों ने जो एंगल ड्रॉ करना है वो हमारे पास थ्री वन सिक्सटी का होना चाहिए। तो अब मैं इस साइड से स्टार्ट करती हूँ, तो ये वाला हमारे पास आ रहा है 160 का, ये वाला, ये यहाँ पे हमारे पास जाके एंगल आ रहा है 160 का। तो हम लोगों ने इन पॉइंट्स को आपस में मिला देना है, तो ये वाले पास हमारे पास बन रहा है एंगल 160। तो ये वाला हमारे पास एंगल ड्रॉ हो गया है 160 का। ये हमारे पास क्या है, ए बी और सी। तो ये वाला हमारे पास एंगल जो ड्रॉ हो गया है वो हमारे पास क्या आ रहा है, 360 का। तो अब हम लोग यहाँ पे इसको जो है ये हमारे पास एंगल 360 का बन गया है। तो इसी तरह स्टूडेंट्स, उम्मीद है कि आपको आज के Lecture की समझ लग गई होगी। आप लोगों ने बाकी जो पार्ट्स जो मैंने खुद सॉल्व नहीं किए हैं वो आप लोगों ने इन पॉइंट्स को समझते हुए, इन पॉइंट्स को अपने माइंड में रखते हुए आप लोगों ने अपनी रफ रजिस्टर्स पे इसको ड्रॉ करना है और इसकी प्रैक्टिस करनी है। फ़ी अमानिल्लाह एंड जज़ाकिल्लाह।